प्यारे बच्चों, जैक और जेसीईआरटी द्वारा question bank jari कर दिया गया है। हम लोग अर्थशास्त्र का चैप्टर बाय चैप्टर जो question bank दिया गया है उसी का हम लोग अध्ययन कर रहे थे। चैप्टर वन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। आज हम लोग चैप्टर टू के प्रश्नों को समझेंगे। वीडियो बहुत लंबा होगा, इसलिए इस वीडियो को तीन या चार पार्ट में बनाएंगे। तो आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाकर ऑन कर ले, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं चैप्टर टू है। चैप्टर टू में आपको पढ़ना है उपभोक्ता का व्यवहार, जिसमें सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया हुआ है, उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तो उपभोक्ता व्यवहार का जो अध्ययन है वो व्यष्टि अर्थशास्त्र में किया जाता है, इसलिए पहला का ए हो जाएगा। दूसरा है किसी वस्तु के अंदर छुपा हुआ गुण जो मानवीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करता है कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं उपयोगिता, तो दूसरा का सी हो जाएगा। तीसरा है जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता होती है, तो सीमांत उपयोगिता क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में पूछ चुका है। तीसरा का बी हो जाएगा। चौथा है निम्न में से किसे गोसेन का प्रथम नियम कहा जाता है, तो गोसेन का प्रथम नियम जो है वो सम सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम को कहा जाता है, तो चौथा का सी हो जाएगा। पांचवा है सीमांत उपयोगिता को ज्ञात किया जा सकता है, तो सीमांत उपयोगिता ज्ञात करने का सूत्र है एम यू बराबर डेल्टा टी यू बटा डेल्टा क्यू। इस तरह भी निकाल सकते हैं, या एम यू बराबर होता है T U N minus T U N minus one, तो दो तरीका से निकलता है, तो यहाँ पांचवा का ए हो जाएगा। ऐसे एम यू मतलब सीमांत उपयोगिता निकालने का दोनों सूत्र है। छठा है उपयोगिता की मुख्य विशेषताएं कौन सी है, तो उपयोगिता की मुख्य विशेषता, उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक धारणा है, उपयोगिता का विचार सापेक्षिक है और उपयोगिता व्यक्तिपरक होती, तीनों ही है, इसलिए डी ऑप्शन आपका हो जाएगा उपर्युक्त सभी। सातवां है उपयोगिता का क्रमवाचक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो ये क्वेश्चन पीजीटी शिक्षक जो शिक्षक बनते हैं उनका परीक्षा में ये क्वेश्चन आया हुआ था, तो यहाँ पर आपका भी ये क्वेश्चन है क्रमवाचक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो क्रमवाचक है आपका हिक्स एम एलन, तो सातवां का बी हो जाएगा। और यही यदि यहाँ पर रहता गणनावाचक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो गणनावाचक जो है वो मार्शल के द्वारा दिया गया था और क्रमवाचक जो है वो हिक्स एवं एलन के द्वारा दिया गया है, तो यहाँ पर सातवां का आपका बी हो जाएगा हिक्स एवं एलन। आठवां है किसी एक वस्तु की सभी इकाइयों से प्राप्त होने वाली उपयोगिता की योग को क्या कहते हैं? तो हम लोग सभी जानते हैं कि उसको हम लोग कुल उपयोगिता कहते हैं। टी यू बराबर होता है सिग्मा एम यू. नौवा है, जब कुल उपयोगिता घटने लगती है तो सीमांत उपयोगिता होती है। तो सीमांत उपयोगिता जो होती है वो ऋणात्मक हो जाती है, तो नौवा का बी हो जाएगा। अधिमान वक्र होता है, तो अधिमान वक्र को हम लोग उदासीन वक्र भी बोलते हैं, तटस्थता वक्र भी बोलते हैं। तो अधिमान वक्र क्या होता है? तो मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है, मतलब उदासीन वक्र इस तरह होता है और ये है आपका मूल बिंदु, यहाँ पर मूल बिंदु है, इसकी ओर ये क्या होता है, उठा हुआ होता है, इसलिए मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है। ग्यारह है, अधिमान वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होती है क्योंकि क्योंकि सीमांत प्रतिस्थापन की दर घटती हुई होती है। सीमांत प्रतिस्थापन की दर को हम लोग कैसे निकालते हैं? तो यहाँ से हम लोग इस तरह निकाल सकते हैं, जैसे ये हुआ उदासीन वक्र, अब यहाँ से सॉरी ये है आपका उदासीन वक्र, यहाँ से ऐसे, फिर यहाँ से ऐसे, तो यहाँ देख रहे हैं M R S X Y क्या है, यहाँ से ये दूरी क्या है, ज़्यादा है, जबकि अगला बार ये दूरी क्या हो गया है, कम हो गया। इसका मतलब होता है M R S X Y जो है, मतलब सीमांत की प्रतिस्थापन दर क्या होती है, घट जाती है जब हम लोग ए बिंदु से यहाँ पर मान लीजिए बी बिंदु है, बी बिंदु की ओर आते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर होता है सीमांत प्रतिस्थापन की दर घटती हुई होती है। बारह है, अधिमान वक्र एक सीधी रेखा होती है यदि, तो यदि कब सीधी रेखा होगा, तो जब सीमांत प्रतिस्थापन की दर स्थिर होगी, मतलब ये स्थिर हो जाएगा तो उदासीन वक्र क्या होगा, एल आकार का हो सकता है। तो यहाँ से क्या होता है, प्रतिस्थापन की दर क्या होगी, स्थिर हो जाएगी, मतलब यहाँ घटेगा ही नहीं, तो ये, ये आपकी सीधी रेखा हो जाएगी। अगला है, बजट रेखा की ढाल कैसी होती है? तो बजट रेखा की ढाल हमेशा ऋणात्मक होती है। बजट रेखा किसको कहते हैं? तो ये आपका इस तरह का बजट रेखा होता है, ये बताता है कि उपभोक्ता के पास क्या है, साधन सीमित होता है, इसी के अंदर उपभोक्ता रह सकता है, इससे बाहर नहीं जा सकता। मतलब ये आपका क्या होता है, मान लीजिए सौ रुपया है तो आप सौ ही रुपया तक सामान खरीद सकते हैं, तो सौ रुपया तक ही खरीदिएगा, उससे तो ज़्यादा नहीं खरीद पाइएगा। तो ये बजट रेखा उसी को बताता है जो क्या होता है, ऊपर से नीचे की ओर गिरा हुआ था, मतलब ऋणात्मक होता है। अगला है, बजट रेखा की ढाल होती है, तो बजट रेखा की ढाल जो है वो ऋणात्मक होती है, इसीलिए माइनस देखना है कि किसमें लगा हुआ है, तो यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। तो यहाँ पर है माइनस पी एक्स बट्टा पी वाई, मतलब इस तरह का होता है, मतलब कि y में कमी तब x में वृद्धि होता है, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऋणात्मक होगा, मतलब यहाँ माइनस लग जाएगा, पी एक्स बट्टा पी वाई ये ढाल को बताता है। पंद्रह है बजट रेखा का समीकरण होता है, तो बजट रेखा का जो समीकरण है वो होता है m बराबर P one X one plus P two X two. इसमें m जो है वो मुद्रा की मात्रा को बताता है, पी वन एक्स वस्तु का मूल्य को बताता है, एक्स वन है सो एक्स वस्तु को बताता है, जैसे आम हो गया तो आम को हम एक्स वन मान लिए, पी टू जो हो है वो एक्स वस्तु का मूल्य हो गया, मतलब एक्स टू वस्तु का मूल्य हो गया, एक्स टू है सो वस्तु हो गया, इसको हम लोग केला भी मान सकते हैं, एक्स टू केला है, एक्स वन आम है। तो एक्स टू केला माने हैं तो केला का मूल्य को पी टू मानेंगे और एक्स वन को आम माने हैं तो आम का मूल्य को पी वन मानेंगे और ये मुद्रा को बताएगा। तो यहाँ पर बजट रेखा का समीकरण आपका बी हो जाएगा। सोलह है बजट रेखा अपनी बाईं ओर विवर्तित होगी जब, तो कब होगी विवर्तित, तो जब उपभोक्ता की आय में कमी होगी तब वो बाईं ओर विवर्तित हो जाएगी। बायां ओर कहने मतलब है कि ये बजट रेखा है तो ये अपना बायां ओर आ जाएगा, मतलब इस ओर आ जाएगा, तो इसका मतलब कमी हो रहा है। और अगर ये दाईं ओर जाता है तो इसका मतलब है बजट रेखा क्या होगा, अगर दाईं ओर विवर्तित होगा तो इसका मतलब उपभोक्ता की आय में वृद्धि हो गई है, तो वो दाईं ओर खिसक जाएगा, बाईं ओर में कमी होगा। तो यहाँ बाईं ओर बोला है तो उपभोक्ता की आय में कमी होगी। अधिमान वक्र के अनुसार उपभोक्ता संतुलन उस बिंदु पर होगा जहाँ, तो जहाँ पर क्या हो, तो वहाँ जहाँ पर M R S X Y बराबर पी एक्स बट्टा पी वाई हो और अधिमान वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर हो। कहने मतलब है कि ये, ये है बजट रेखा, ये पी एक्स बट्टा पी वाई है, ठीक है, और ये उदासीन वक्र इसको स्पर्श करेगा, मतलब यहाँ पर, और ये मूल बिंदु की उन्नतोदर होगा, तो जहाँ दोनों कंडीशन लागू होगा वहाँ पर उपभोक्ता संतुलन में होगा। तो उपभोक्ता संतुलन में कहाँ होगा, तो जहाँ पर उदासीन वक्र इसको क्या करेगा, स्पर्श करेगा, वहाँ पर वो संतुलन में होगा। एक उपभोक्ता पास दो वस्तु आम तथा केला के दो संयोग, ए ए में क्या है, दो संयोग है, मतलब ए संयोग है और बी संयोग है, तो दो वस्तु आम और केला के दो संयोग है, तो ए संयोग में क्या है, आम पाँच है केला दो है, तथा बी संयोग में आम पाँच है और केला तीन है। तो उपभोक्ता दोनों संयोगों के बीच तटस्थ होगा, यह कथन सही है कि गलत है, मालूम नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ लोग देख सकते हैं आम से जो उपयोगिता मिल रही है क्या है, पाँच है, इसमें भी पाँच है, और जबकि इसमें केला में दो है और यहाँ केला तीन है, तो दोनों संयोग आपस में बराबर नहीं हो रहे हैं, तो इसलिए यह कथन क्या है आपका गलत है। तो अठारह का बी हो जाएगा। मांग को प्रभावित करने वाले तत्व निम्नलिखित में कौन से हैं, तो मांग को प्रभावित करने वाले तत्व हैं आपका कीमत, आय में परिवर्तन, उपभोक्ता की रुचि, तीनों है, इसलिए डी हो जाएगा उपयुक्त सभी।
यदि किसी वस्तु की मांग वक्र डी बराबर टेन माइनस फाइव पी है तो वस्तु की कीमत एक रुपये प्रति इकाई होने पर वस्तु की मांग क्या होगी। यहाँ मांग पूछ रहा है और ये आपका मांग का फॉर्मूला है, मतलब मांग वक्र का फॉर्मूला है डी बराबर टेन माइनस फाइव पी और यहाँ मूल्य कितना बोल रहा है, एक रुपया प्रति इकाई, मतलब पी का मान हम लोग एक मान लेंगे। अब यहाँ हम लोग गुना कर देंगे दस माइनस पाँच इकाई पाँच, अब दस में पाँच घटा देंगे तो कितना आ गया आपका, पाँच आ गया। तो पाँच कहाँ पर है, कौन ऑप्शन में है पाँच, तो डी में है, तो आपका बीस का हो जाएगा डी पाँच। कॉफ़ी के मूल्य में वृद्धि होने से चाय की मांग क्या होगी, तो ये है आपका चाय की मांग क्या होगी, बढ़ती है। क्या कि ये दोनों क्या है, प्रतिस्थापक वस्तु है, इसलिए एक का मूल्य अगर बढ़ेगा तो दूसरा का मांग बढ़ जाएगा। बाईस है, ऐसी वस्तु जिनका एक दूसरे के स्थान पर उपभोग किया जाता है कहलाती है, तो वो क्या कहलाएगी, तो वो स्थानापन्न वस्तु कहलाएगी। स्थानापन्न या प्रतिस्थापक वस्तु भी बोल सकते हैं, तो बाईस का ए हो जाएगा। तेईस है, स्थानापन्न वस्तु के उदाहरण है, तो यहाँ पर स्थानापन्न वस्तु के उदाहरण आपका चाय और कॉफ़ी, क्योंकि अगर चाय नहीं मिलेगा तो कॉफ़ी मिल जाए तो ठीक है, कॉफ़ी नहीं मिलेगा तो चाय मिल जाए वो ठीक है। चाय तथा चीनी क्या है, तो ये पूरक वस्तु में आ जाता है। अगला है पूरक वस्तु के उदाहरण है। पूरक वस्तु का उदाहरण क्या हो जाएगा, तो चाय और चीनी, जूते और जुराब, कलम और स्याही, मतलब एक के बिना दूसरा का काम नहीं चल सकता, वैसी वस्तुओं को हम लोग पूरक वस्तु कहते हैं, इसलिए उपयुक्त सभी हो जाएगा, चौबीस का डी हो जाएगा। मांग में संकुचन होगा जब, तो मांग में संकुचन कब होगा, तो जब कीमत बढ़ती है और मांग घटती है। मांग की कीमत लोच का अर्थ है, तो मांग की कीमत लोच का अर्थ है कीमत में परिवर्तन के कारण मांग में परिवर्तन, मतलब डेल्टा क्यू बट्टा क्यू बट्टा डेल्टा पी बट्टा पी, मतलब मूल्य में परिवर्तन के फलस्वरूप मांग मात्रा में जो परिवर्तन होता है उसके अनुपात को हम लोग मांग की लोच कहते हैं, तो 26 का ए हो जाएगा। मांग की लोच कितने प्रकार के होते हैं, तो मांग की लोच जो है वो ऐसे पांच प्रकार का होता है, लेकिन यहाँ पर जो आपका आंसर शीट में दिया हुआ है वो तीन प्रकार का दिया हुआ है। तो मांग की लोच कितने बार, तो मांग की लोच जो है वो तीन प्रकार बताया गया है। यदि मांग वक्र कीमत अक्ष वाई अक्ष के समानांतर तो मांग की लोच होगी, तो मांग की लोच क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। मतलब ये इस तरह वाई अक्ष के, ये, ये वाई अक्ष है और वाई अक्ष के अगर समानांतर होगी तो इसका मतलब है कि मांग की लोच शून्य होगी। इसका अर्थ होता है कि मूल्य में परिवर्तन का प्रभाव मांग पर नहीं पड़ता है। मूल्य अगर बढ़ जाएगा तो भी उतना ही मांग करेंगे और मूल्य अगर घट जाए तो भी हम उतना ही मांग करेंगे, तो वैसे स्थिति में वो पूर्णतया बेलोचदार मांग भी कहलाती है।
यदि किसी वस्तु की कीमत में पाँच प्रतिशत की वृद्धि होने से वस्तु की मांगी गई मात्रा में बारह प्रतिशत की कमी होती है तो मांग की लोच का मान क्या होगा? तो इसका है ये फ्लक्स द्वारा दिया गया है प्रतिशत विधि, आ, मांग की लोच का प्रतिशत प्रणाली है और इसके अनुसार से मांग की लोच क्या होगी तो 2.4 होगी, मतलब बी ऑप्शन। कैसे होगा? तो सबसे नीचे हम लोग कीमत को रखेंगे और मांग मात्रा को ऊपर रखेंगे। अब पाँच से बारह को भागा देंगे तो पाँच दूनी हो जाएगा, यहाँ बारह लिखे, यहाँ पाँच लिखे, भागा लगा दीजिए, पाँच दूनी दस, यहाँ दो बचा, यहाँ पॉइंट लगाएंगे, यहाँ जीरो, पाँच चौके बीस, तो 2.4 आ गया आपका। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन में देखिए 2.4 है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ये फ्लक्स द्वारा दिया गया था, इसको हम लोग प्रतिशत प्रणाली बोलते हैं, मांग की लोच की माप की प्रतिशत प्रणाली, इसी विधि से हम लोग इसको निकाले हैं। तीस है, एक वस्तु का मांग फलन d बराबर वन बटा पी है तो मांग वक्र के प्रत्येक बिंदु पर मांग की लोच होगी, तो प्रत्येक बिंदु पर मांग की लोच इकाई के बराबर होगी। आवश्यक वस्तु की मांग की लोच होती है तो आवश्यक वस्तु की मांग की लोच जो होती है वो शून्य होती है। रेखा चित्र में मांग की लोच है तो रेखा चित्र में मांग की लोच क्या है, तो यहाँ हो जाएगा आपका इकाई लोचदार हो जाएगी। उसके बाद हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। उपयोगिता क्या है? तो किसी वस्तु में छुपा हुआ गुण जिससे किसी आवश्यकता की पूर्ति होती है उपयोगिता कहलाती है। जैसे आम, आम से हमको जो उपयोगिता मिलेगी, हम खा के उसको जो संतुष्ट होंगे वो आम से मिलेगी। केला को अगर खाएंगे तो केला से अलग उपयोगिता मिलेगा, गुपचुप खाएंगे तो गुपचुप से अलग उपयोगिता मिलेगा। तो प्रत्येक वस्तु से मिलने वाली संतुष्टि कह सकते हैं या तृप्ति कह सकते हैं, उसी को हम लोग उपयोगिता कहते हैं। अलग-अलग वस्तु में उपयोगिता का स्तर अलग-अलग होता है। जैसे आम से अलग मिलेगा, केला से अलग मिलेगा, इमली से अलग मिलेगा, तो इनके उपभोग की तीव्रता भी पर निर्भर करती है। दूसरा है क्वेश्चन, कुल उपयोगिता से आप क्या समझते हैं? तो किसी वस्तु की उपयोग की गई समस्त इकाइयों से प्राप्त उपयोगिता के योग को हम लोग कुल उपयोगिता कहते हैं। मतलब यदि हम रोटी खा रहे हैं, पांच रोटी खाएं, तो प्रत्येक रोटी से मिलने वाली उपयोगिता को यदि हम लोग जोड़ देंगे तो वो मेरा कुल उपयोगिता कहलाएगा। तो कुल उपयोगिता का फॉर्मूला है टी यू बराबर sigma M U. T U यहाँ आपका कुल उपयोगिता हो गया, एम यू सीमांत उपयोगिता हो गया, तो सिग्मा कुल योग हो गया। सीमांत उपयोगिता को स्पष्ट करें तो किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का उपभोग करने पर कुल उपयोगिता में जो वृद्धि होती है उसे सीमांत उपयोगिता कहते हैं। ये सीमांत उपयोगिता का फॉर्मूला दिया हुआ है। तो जैसे अगर हम लोग निकालते हैं कि वस्तु का पहला इकाई मतलब रोटी, पहला रोटी खाएं तो हमको दस उपयोगिता मिला, दूसरा रोटी खाएं तो हमको बारह उपयोगिता मिला, तीसरा रोटी खाएं तो हमको सोलह उपयोगिता मिला। तो अगर हमको सीमांत उपयोगिता निकालना है तो कैसे निकालेंगे? तो मान लीजिए अगर हम लोग दूसरा इकाई का सीमांत उपयोगिता निकालते हैं तो यहाँ टी यू एन है, तो टी यू एन मेरा बारह कहलाएगा, फिर माइनस बारह minus T U N minus one, T U N minus one मतलब होता है इसका एक पहले वाला कितना है दस, तो बारह में दस को घटा देंगे तो दो हो जाएगा सीमांत उपयोगिता। तीसरा इकाई का अगर सीमांत उपयोगिता निकालेंगे तो टी यू एन मेरा हो जाएगा सोलह minus T U N minus one, तो इसका एक पहले वाला बारह, तो सोलह माइनस बारह कर देंगे, वही मेरा सीमांत उपयोगिता निकल जाएगा। अगला है उपयोगिता की गणना वाचक विश्लेषण के प्रतिपादक कौन है? तो उपयोगिता की गणनावाचक विश्लेषण के प्रतिपादक अल्फ्रेड मार्शल है। एक उपभोक्ता दो वस्तुओं का उपयोग करने का इच्छुक है, दोनों वस्तुओं की कीमत क्रमशः चार रुपया तथा पाँच रुपया प्रति इकाई है तथा उपभोक्ता की आय बीस रुपया। बजट रेखा के समीकरण को लिखें। तो बजट रेखा का समीकरण आप लोग अभी ऊपर में देखे होंगे किस तरह था, m बराबर यहाँ पर दिखा देते हैं आप लोग को, ये m बराबर P one X one plus P two X two, ये बजट रेखा का समीकरण है। देखिए बजट रेखा का समीकरण होता है तो ये होता है, तो यही क्वेश्चन यहाँ पर आया है वो आपका बजट रेखा का समीकरण। तो यहाँ पर आपका आय कितना है, तो टोटल आय आपका बीस दिया, मतलब ये आपका m है। उसके बाद दो वस्तु है, तो एक वस्तु को x मान लिया गया है और दूसरा वस्तु को y मान लिया गया है। तो एक का मूल्य कितना है चार रुपया, तो x वस्तु का मूल्य मतलब P one x one था, तो यहाँ P1 हो गया आपका x वस्तु में, तो यहाँ पर आपका सॉरी चार के जगह आपका क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा, और सॉरी यहाँ पाँच के जगह चार लिखाएगा और फिर है पाँच रुपया, तो y के जगह क्या लिखा जाएगा यहाँ बीच में प्लस, यहाँ पर पाँच लिखाएगा, मतलब m बराबर four x plus five y, और m क्या है आपका मुद्रा को बताता है या आय को बताता है, तो बीस रुपया यहाँ हो गया, तो बीस बराबर four x plus five y, ये समीकरण बनेगा। मांग क्या है? तो मांग प्रभावपूर्ण इच्छा को मांग कहते हैं, अर्थात किसी वस्तु की मांग तब होती जब उपभोक्ता को उस वस्तु को पाने की इच्छा हो, इच्छा को पूरा करने की योग्यता या साधन हो तथा साधनों को व्यय करने की तत्परता हो। उसके बाद मांग का फलन क्या होता है? तो मांग का फलन किसी वस्तु की मांगी गई मात्रा तथा उसके विभिन्न निर्धारक तत्वों के बीच के फलनात्मक संबंध को व्यक्त करता है, अर्थात किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करने वाले तत्वों को व्यक्त करता है। जहां जैसे इसका फॉर्मूला है डी एक्स बराबर function of P X P zero Y G P E X P P N E T C. तो यहाँ पर डी एक्स जो है एक्स वस्तु की मांगी गई मात्रा है, एफ एक्स जो है एक्स वस्तु की प्रति इकाई कीमत है, पी जीरो जो है वहाँ अन्य वस्तु की कीमत है, वाई उपभोक्ता की आय है, जी सरकार की नीति है। मतलब मांग को जितना भी तत्व प्रभावित करेगा और मांग की मात्रा और मांग को प्रभावित करने वाले तत्व के फलनात्मक संबंध को हम लोग मांग फलन कहेंगे। समान वस्तु से आप क्या समझते हैं? तो जब उपभोक्ता की आय में वृद्धि होने पर वस्तु की मांग में वृद्धि होती है एवं उपभोक्ता की आय में कमी से वस्तु की मांग में कमी होती है तो ऐसे वस्तु समान वस्तु कहलाती है। इस प्रकार यदि वस्तु समान हो तो उपभोक्ता की आय एवं वस्तु की मांग के बीच धनात्मक संबंध पाया जाता है। उदाहरण चावल, गेहूं आदि। मतलब उपभोक्ता का आय अगर बढ़ रहा है तो जिस वस्तु की खरीद की मात्रा को वो बढ़ा रहा है वो समान वस्तु कहलाएगा, और यदि आय घट गया तो उस वस्तु की मांग को वो घटा देगा, तो ऐसी वस्तु को समान ही वस्तु कहेंगे। घटिया या निम्न कोटि की वस्तु को परिभाषित करें। तो जब उपभोक्ता की आय में वृद्धि होने पर वस्तु की मांग में कमी होती है तथा उपभोक्ता की आय में कमी होने पर वस्तु की मांग में वृद्धि होती है तो ऐसी वस्तु घटिया वस्तु कहते हैं। कि मतलब जैस-, जैसे अगर आप दस रुपये वाला चावल खरीद के खा रहे हैं, आपका इनकम कम है, अब यदि आपका इनकम बढ़ गया तो आप पच्चीस रुपये वाला चावल खा रहे हैं। यहाँ दस रुपये वाला चावल को आप छोड़ दिए, इसका मतलब आय बढ़ने से दस रुपये वाला चावल छोड़ने का कारण है कि ये जो वस्तु है दस रुपये वाला चावल, ये आपका घटिया वस्तु हो गया। तो आय बढ़ने से जिस वस्तु की आय, अ, मांग को हम लोग घटा देते हैं वो घटिया वस्तु हो जाता है। उदाहरण के लिए है मोटा कपड़ा, मोटा अनाज आदि। मांग की कीमत लोच का सूत्र लिखे तो मांग की कीमत लोच का सूत्र है माइनस डेल्टा क्यू बटा डेल्टा पी गुने P zero into Q zero, जहाँ पर वस्तु की मांगी गई मात्रा में अनुपातिक परिवर्तन बटा कीमत में अनुपातिक परिवर्तन। इसको हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं, डेल्टा क्यू बटा क्यू बटा डेल्टा पी बटा पी। यहाँ पर कीमत में जो अनुपातिक परिवर्तन है वो ये हो जाएगा डेल्टा पी बटा पी, और वस्तु की मात्रा में जो अनुपातिक परिवर्तन है वो कहलाएगा डेल्टा क्यू बटा क्यू। और जब हम इसको अगला हम लोग जो भागा में इसको गुना में चेंज करेंगे तो हो जाएगा डेल्टा क्यू बटा क्यू गुना पी बटा डेल्टा पी, और फिर इसको अगर हम लोग सीधा करके लिखेंगे तो हो जाएगा डेल्टा क्यू बटा डेल्टा पी गुने पी बटा क्यू, और यहाँ माइनस लगा देंगे, क्या है कि आ, मूल्य और मांग के बीच विपरीत संबंध होता है, जिसके कारण यहाँ माइनस रहेगा, तो ये फॉर्मूला आपका रहेगा। यहाँ पर सारा चीज़ बताया गया है। अब चूंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसीलिए अगले पार्ट के वीडियो में हम लोग लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए, बाय बाय।